दोस्तों बाजार की रोनक बढ़ाने वाला ताजा मीठा अम्रूद आपके सेहत के लिए बहुत ही फायदे मंद है ये आपके स्वास्त के लिए फायदे मंद तो है ही साथ ही सुन्दर्ता बढ़ाने में काफी मददकार है दोस्तों अगर आप यह नहीं जानते तो जरूर चानिए अम्रूत खाने के अन्मोल फायदे अम्रूत को फल के तौर फर खाने से वजन कम करने लंबे समय तक पेट बरा रखने के लिए बेस्ट डाइट है अम्रूत खाने से हिर्दे रोगों की संभावनाएं कम होती हैं और ब्लेट सुगर लेवल नियंतरित रहता है बिटामिन सी ऑक्षिडेंट से भरपूर होने के कारण एत तचा और बालों के लिए भी उप्योगी है अम्रूत में बिटामिन ए, बिटामिन सी, बिटामिन के, बिटामिन बी सिक्स, फोलेट, आयराइन, फास्पोरास, कैलसियम, पोटेसियम, जिंक, कापर, काबोहाइडरेट, फाइबर, आदिपोशक तत्तों से भरपूर होता है बिटामिन ए, आँखों के लिए, पेट के लिए, तचा के लिए, और शशन के लिए जरूरी है इसलिए हमें अर्मूत का सेवन अवश्य करना चाहिए और बिटामिन सी, रोग प्रतिरोधक छमता के लिए जरूरी होता है दोस्तों चली जानते हैं सर्दियों में हमें अर्मूत कब खाना चाहिए अमरूत खाने का सबसे अच्छा समय कौन सा होता है अमरूत प्रकित रूप से ठंडा होता है इसलिए इसे तब खाना सबसे अच्छा होता है जब सूरज उपर हो यानी दोपाहर के समय में अर्मूत खाया जा सकता है इसे दोपाहर में खाने से एक गंटे पहले या दोपाहर के खाने के दो गंटे बाद तक खाया जा सकता है इसके अलावा देर साम सुबा जल्दी या रात में खाने से बचना चाहिए अम्रूद खाने के साथ साथ अम्रूद की पत्यां भी मूँ के छाले को दूर करने में काफी मददकार है अम्रूद का रायता, चटनी और अजार खाने का स्वात बढ़ा देते हैं कच्चे अर्मूद में पके अर्मूद की अपेच्चा विटामिन सी ज़्यादा पाया जाता है इसलिए कच्चा अर्मूद खाना ज़्यादा फायदे मंद होता है अम्रूद में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाय जाती है अन्य फलो की अपेच्छा जैसे संत्रा संत्रा से 4 गुना ज्यादा अमरूद में विटामिन सी पाया जाता है जो आपकी सेहत के साथ साथ सुंदर्ता के लिए काफी फायदे मंद है अमरूद में फाइवर की मात्रा बहुत अच्छी होती है इसलिए ये डायवटीज के मरीजों के लिए काफी मददगार है अमरूद खाने का एक बढ़िया फायदा ये भी है अमरूद को खाने से नसा उतारने के लिए काफी मददगार है जब भी किसी के नसद जादा चड़ जाए तो आप उसे होस में लाने के लिए अमरूत खिला सकते हैं हाई राइट में भी पेसेंट को डाक्टर अमरूत खाने की सला देते हैं दोस्तो हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूलें